मैट टाइप नरसरी बिचाने के कुछ आसान स्टेप्स महिंद्रा साथी हर कदम एपिसोड दो स्टेप एक सूखी मैट नरसरी बेड के लिए प्लास्टिक शीट बिचाएं स्टेप दो अंकुरों को धूप से बचाने के लिए ग्राउंड बेड को पूर्व से पश्चिम की और रखें स्टेप तीन ये सुनिश्चित करें कि ग्राउंड बेड की सता समतल हो स्टेप चार बीज बेड का मिश्रण तयार करें चानी हुई मिट्टी प्लस वर्मी कंपोस्ट बिना पत्थर के स्टेप पांच बहतर जल प्रबंधन के लिए नरसरी प्लाट को खेत के बीच में रखें स्टेप चे नरसरी बेड की उंचाई दो से दो दशमलब पांच सेंटीमीटर रखें स्टेप साथ अंकुरित धान के बीजों को बेड के किनारे पर रखें फिर समान रूप से फैलाए फैलाने के लिए महिंद्रा सीडर का इस्तिमाल करें स्टेप आट जब नरसरी 15 से 20 दिन की हो जाए तो रोपाई करें और इसकी उंचाई 16 से 18 सेंटीमीटर रखें स्टेप नौ निकाले गए नरसरी केक को उसी दिन ट्रांस्प्लांट करें तो ये लीजिये हो गई मैट टाइप नरसरी तयार ट्रे टाइप नरसरी कैसे बिचाई जाती है यहाँ जानने के लिए महिंद्रा साथ ही हर कदम के अगले एपिसोड के लिए हमारे साथ बने रहें